पब्लिक टीवी आपकी आवाद योजना की जानकरी देते हुए बताया कि मुरदबाद पीतल नगरी के नाम से विश्व विख्यात है मुरदबाद रेलबे स्टेशन पर पीतल की कलाकृतियों को इस्टाल पर सुसजिक कर लगाने से स्टेशन पर आने वाले देशी तथा विदेशी यात्रियों को मुरदबाद की शिल्प कला और कलाकृतियों को जानने का मौका मिलेगा कर दो हमारी केंडर सरकार का जो कारेक्रम है वन स्टेशन वन प्रोड़क्ट उस प्रोड़क्ट वन स्टेशन वन प्रोड़क्ट के तहत यह 15 दिन का यह पहला फेज है जिसमें फंदरा दिन के लिए यह store लगाया जहां मुरादाबाद पीतल लगरी के नाम से जो फेमस है पीतल की जो इंडस्ट्री है उसके कारीगरों को लगुद्यमों को और जो सेल्फ एल्प ग्रोप्स है इनमें से किसी भी एलिजबल एक पार्टी को स्टॉल लगाने की 15 दिन की यादत दी जानी है टोकन फीस पर उसी 15 दिन के लिए भी आवेदर हम लोगों ने मांगे हुए हैं जो अगले सब्तात हैं हमारे पास आते हैं तो उनमें फिर हमें निर्ड़ लेना है कि अगला 15 दिन और किसी और को स्टॉल लगाने की दी जाए इसका उद्देश है यह है कि जो लगुद्यम सेल्फ एब्रूट या आटीजन खुद अपना इस तरह के बिजनेस को अपना बढ़ाना चाहते हैं या लोगों तो अपने प्रड़क्त को पहुंचाना चाहते हैं उनलों को जहां तक हो सके अपने शहर के स्टेशन पर ही उनको मौका दिया जा सके अभी के लिए किवल मुरादाबाद के लिए को नामित किया गया है हम लोगों ने पहले मुरादाबाद नामित नहीं था हम लोगों ने रेलवे बोर्ड से मांगा था कि हमें मुरादाबाद में पीतल लंगरी होने के वैसे इसकी अनुमती दी जाए और बोर्ड और हेड़ दोनों ने हमारे सुझाव को मानकर हमें अनुमती दी उसकी बाद हम यह कर पाए हैं हम उन्हों के उन्हों के निर्देशन में ही इस प्रकार से यह कारे कर पारे हैं